हे गाइस, कैसे हैं आप सब। आज बात करेंगे स्टैटिक कीवर्ड के बारे में। आई I mean mean, इसके बारे में बात करना बनता है क्योंकि लास्ट वीडियो में मैंने बात करी थी class में इनहेरिटेंस कैसे करते हैं, यानी कि पेरेंट class और चाइल्ड class के बीच में कनेक्शन कैसे बनाते हैं। आई I mean mean, जब पेरेंट और चाइल्ड कह रहे हैं इसका मतलब कनेक्शन है तभी तो है। इस इस वीडियो में बात करेंगे हम स्टैटिक कीवर्ड के बारे में। कभी-कभी रिक्वायरमेंट ऐसा होती है कि जहाँ पे आप चाहते हो कि आप न्यू कीवर्ड यूज़ ना करो, राइट। आप क्या करो, आप चाहते हो कि सिर्फ मतलब लाइक आपने class बनाया और आप चाहते हो कि class में जो भी लिखा है वो सारे इंस्टेंस जो भी उस class को यूज़ करके ऑब्जेक्ट बने उसमें सारे एक ही इंस्टेंस कैरी ओवर हो या फॉरवर्ड हो या फिर शेयर हो। आई I mean mean, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे मेमोरी मैनेजमेंट के टर्म्स में, क्यों है ना। देखो आई I mean लिखने में नहीं बना लेकिन हम कोड में चलते हैं इन द सेंस कि लेट्स से बेसिकली एग्जांपल यहाँ पे लेते हैं। अगर मैं यहाँ पे class बना रहा, ठीक है, यहाँ पे मैंने दिया एनिमल और सिंपली अब इस और लेट्स से यहाँ पे मैंने कंस्ट्रक्टर बनाया, ठीक है, यहाँ पे लेट्स से टाइप, ठीक है, और मैंने यहाँ पे दिस तो टाइप करके सेट कर दिया टाइप। यहाँ पे मैं टाइप बाहर से पास करने वाला हूँ, कैसे आपको पता है, मैं न्यू एनिमल क्रिएट करूँगा, है ना, एक नया इंस्टेंस यूजिंग न्यू, यानी बेसिकली हम इंस्टेंशिएट कर रहे हैं, राइट। सो एनिमल और हमने यहाँ पे पास किया डॉग। अब बेसिकली अगर अब क्योंकि यहाँ पे कोड मेरा रन कर रहा है तो मैं यहाँ पे एनिमल लिखूँगा तो मुझे दिख रहा है कि बेसिकली एनिमल जो इंस्टेंस क्रिएट हुआ है उसमें टाइप डॉग है, ठीक है, ये चीज़। तो ये हम कब एक्सेस कर पा रहे हैं, अगर मैं एनिमल डॉट अगर करूँ और टाइप तो मुझे डॉग मिलती है, लेकिन ये चीज़ मैं जितने बार करूँगा उतने बार ये क्रिएट होगी, राइट। अगर मैंने एनिमल टू रखा तो एक वापस क्रिएट हुई, यहाँ पे मैंने लिख दिया रैट, राइट, या फिर कुछ भी लेट्स से। तो अब मैं यहाँ पे एनिमल टू करूँगा तो मुझे वो चीज़ मिल जाएगी, है ना, टाइप रैट। सो बेसिकली यहाँ पर सेम इंस्टेंस शेयर नहीं हो रहा, हम नए नई चीज़ें बना रहे, हम हर बार नए कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं और ये कहीं भी ऐसा नहीं हो रहा है कि एक ही डेटा हर जगह शेयर हो रहा है। लेट्स से अगर आपको ऐसी रिक्वायरमेंट है जहाँ पे आप चाहते हो कि हम नहीं चाहते कि बार बार हम चीज़ों को क्रिएट करें, हम चाहते हैं कि एक ही इंस्टेंस शेयर करें, ठीक है। सो एक बार हम यहाँ पे लेट्स से मैंने यहाँ पे मैंने एज लिखा और मैंने यहाँ पे लिख दिया टेन। अब मैं चाहता हूँ कि मैं विदाउट इसको इनिशियलाइज किए, ऑब्जेक्ट क्रिएट किए इसको यूज़ करूँ, ठीक है। उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसके आगे स्टैटिक कीवर्ड यूज़ करनी पड़ेगी, ठीक है। इसके बाद अब मुझे ये न्यू जो कीवर्ड उससे आज़ादी मिल जाएगी, यानी कि अब अगर मैं यहाँ पे अब जाऊँ और अगर एनिमल टाइप करूँ और डॉट एज करूँ तो मुझे टेन मिल जाएगा। यानी कि हम क्या कर रहे हैं बेसिकली, अगर मैं कंसोल लॉग करके दिखाता हूँ, एनिमल डॉट एज किया और आप यहाँ पे देखेंगे रिफ्रेश करता हूँ मुझे टेन मिल रही है। अब आपने देखा मैं कितनी बार भी ये करूँ सेम डेटा यूज़ हो रहा है, राइट। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, ये बेसिकली एज अ कांस्टेंट मतलब वर्क कर रहा है। बेसिकली कांस्टेंट तो नहीं, आप इसको ओवरराइट भी कर सकते हो। अगर मैंने एनिमल डॉट एज किया और मैंने ट्वेल्व कर दिया, ठीक है, और अब मैं अगर वापस एनिमल डॉट एज करूँ तो मुझे क्या मिलेगा, एनिमेशन नहीं, एज ट्वेल्व मिलेगा, क्योंकि मैंने ओवरराइट कर दिया, राइट। सो बेसिकली हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, सेम इंस्टेंस शेयर कर रहे हैं, जितने भी हम मतलब कि जितने भी आप ऑब्जेक्ट क्रिएट करोगे उसका कोई मतलब नहीं, हम एक इंस्टेंस कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं। इन द सेंस बेसिकली ये क्या हो रहा है, इसको आप ऐसे मान लो, आपने यहाँ पे जैसे मैंने कंप्लीट हटा दिया, इसको भी भूल जाओ, ठीक है। हमने यहाँ पे क्या किया, ऐसे बनाया, मैंने एनिमल डॉट एज कर दिया ट्वेल्व, ठीक है। अब मैंने ये कर दिया, अब मैं अगर एनिमल डॉट एज करूँ तो मुझे ट्वेल्व मिलेगी, राइट। सो बेसिकली यही चीज़ है जो हम यहाँ पे class के अंदर यूजिंग स्टैटिक कर रहे हैं। अगर आपको ऐसा नहीं करना तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एज लिखेंगे और ट्वेल्व लिख दिए। अब आपको ये ऐड करने की ज़रूरत नहीं। अब इससे क्या समझ में आता है कि आप बेसिकली इंस्टेंस यानी कि दिस के ऊपर कुछ ऐड नहीं कर रहे हो, राइट। अगर मैं यहाँ पे let's say cons I mean object create करता हूँ, let's say चलिए कर ही देते हैं। यहाँ पे मैंने क्या किया, कॉन्स्ट एनिमल किया, न्यू एनिमल। अब हम ये देखेंगे कि अब क्या एनिमल के ऊपर एज है। अगर मैंने यहाँ पे टाइप किया एनिमल तो आप देखेंगे मुझे एज कहीं नहीं दिख रही है, लेकिन अगर यहाँ पे मुझे एनिमल में वही चीज़ मिलेगी जो आप यहाँ पास कर रहे हो, यानी कि आप जो यहाँ से पास करो, जैसे मैंने यहाँ पे डॉग पास किया, ठीक है, मैंने यहाँ पे नेम लिखा और दिस डॉट नेम मैंने क्या किया, नेम। अब आप देखोगे ना ये चीज़ें इंस्टेंस के ऊपर अवेलेबल है। अगर मैं यहाँ पे एनिमल टाइप एंटर करूँ तो मुझे क्या मिल रही है, एनिमल के ऊपर नेम है, राइट। लेकिन आपको एज नहीं मिल रही, क्यों? क्योंकि एज इंस्टेंस के ऊपर नहीं है, यानी कि दिस के ऊपर नहीं है। अगर मैं दिस प्रिंट करूँ ना तो बेसिकली इसका मतलब ये हुआ, यहाँ पे ना करके मैं आपको यहीं दिखा देता हूँ। अगर मैं यहाँ पे दिस करूँ, यहाँ तो इसके जस्ट नीचे मैं दिस प्रिंट करता हूँ, ठीक है। अभी आप देखो क्या दिख रही है, ये दिस का वैल्यू है, मुझे एज कहीं दिख रही है, नहीं दिख रही है। क्यों? क्योंकि दिस के ऊपर नहीं है। अगर मैं दिस के ऊपर यहाँ पे कंसोल लॉग करना चाह रहा हूँ, ये देखो मैंने दिस डॉट एज किया, आप ये अनडिफाइंड मिल रही है, राइट। लेकिन मैं यहाँ पे एनिमल डॉट एज कर रहा तो मुझे क्या मिलेगा, ट्वेल्व मिल रहा। इसका मतलब स्टैटिक जो भी हम जिसके आगे स्टैटिक यूज़ करते हैं उसको हम कैसे एक्सेस कर सकते हैं, यूजिंग class का नाम।
अनदर वे क्या है, अगर आप ऐसा नहीं यूज़ करना चाहते तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, this dot constructor C O N S, मतलब मैं टाइप करने में टाइम लगाऊंगा इसलिए थोड़ा रुक जाइए। और मैंने यहाँ पे एज किया। अब अगर मैं ऐसे करूँ तो मुझे क्या मिलेगा, ट्वेल्व मिल रही है। यानी कि एक मेथड क्या था, आप चाहो तो क्या कर रहे हो, सीधा इसको हटाओ और एनिमल लिख दो और ये काम करता है, राइट। और बेसिकली अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हो तो सेकंड क्या है, दोनों केस में मुझे क्या मिल रही है, ट्वेल्व। सो बेसिकली स्टैटिक का ये कमाल है कि आपको class के ऊपर, class को बिना इनिशियलाइज किए हुए, देखो जब भी आप न्यू यूज़ करते हो ना तो ये क्या होता है, जब भी जैसे कि मैंने एनिमल यहाँ पे किया, राइट, तो बेसिकली इसने ना मेमोरी ऑक्यूपाई किया, ठीक है, और मैं जितने बार इसको रिपीट करूँगा, ठीक, उतने बार ये मेमोरी ऑक्यूपाई करेगा। Let's say यहाँ पे मैंने टू दे दिया, ऐसे करके मैं जितने बार बनाऊँगा उतने बार मेमोरी ऑक्यूपाई होगा, उतने बार ये this dot name जो है नया सेट होगा, राइट, हर एक इंस्टेंस के ऊपर। ये उसका इंस्टेंस है, यानी कि ये ऑब्जेक्ट है, राइट, लेकिन ये कैरी ओवर होता है, ये नया हर बार क्रिएट नहीं होता। इसीलिए यहाँ पे बेसिकली क्या आपका मेमोरी अलोकेशन ओनली वंस हुआ, राइट, है ना, एक बार हुआ और हर जगह आप कैरी कर सकते हो। आपको यहाँ पे एनिमल डॉट एज करना है। अब ये तो हुआ प्रॉपर्टी का, राइट, इसके साथ आप मेथड ही बना सकते हो। Let's say मैंने स्टैटिक और गेट नेम बनाया या फिर गेट एज बनाया करके ये मेथड बनाया। अब ये मेथड क्या रिटर्न करता है, ये करता है जैसे एज ही करेगा, राइट, तो स्टैटिक यानी कि sorry animal dot age return करता है। अब मैं क्या करूँगा, अब देखिए मैंने यहाँ पे मेथड बना दिया है ना, इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। सिंपल सा एक class, इसके अंदर स्टैटिक एज, और इसको मैं मूव करता हूँ इसके ऊपर जस्ट ताकि आपको थोड़ा सिमिलर देखने में लगे, है ना, फीलिंग आए, मतलब जैसे भी आता हो। अब मैंने एक स्टैटिक मेथड ऐड किया। अब ये भी चीज़ क्या है, ये class के ऊपर ऐड हुआ, यानी कि इसको अगर आप ऐसा लिखना चाहते तो आप कैसे लिखते, एनिमल डॉट गेट एज, ऐसे करके आप क्या करते, एक फंक्शन क्रिएट करते या मेथड, और यहाँ पे आप लिखते, ठीक है। लेकिन मैंने ऐसे ना लिख के मैंने क्या किया, मैंने ऐसे लिखा और ये क्या कर रहा है, एनिमल डॉट एज रिटर्न कर रहा है। अब मैं क्या करूँगा, एनिमल डॉट गेट एज करूँगा तो मुझे क्या देगा, ये ट्वेल्व दे देगा। क्यों? क्योंकि ये बेसिकली ये एज रिटर्न कर रहा है, यानी कि आप यहाँ पे देखें मुझे न्यू कहीं पे यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। सो बेसिकली मैं क्या कर पा रहा हूँ, स्टैटिक जो भी डिक्लेयर किया उसको एक्सेस कर पा रहा हूँ स्टैटिक मेथड के अंदर भी, ठीक है। अब बेसिकली हम क्या कर रहे हैं ना, let's say मैं एक और मेथड बना रहा हूँ यहाँ पे, गेट नेम करके, ठीक है। ये क्या रिटर्न करेगा, नेम। अब मैं ना इसको कमेंट आउट कर देता हूँ, ये समझने के लिए था। सो ये बेसिकली हमें समझ में आ गया कैसे एक्सेस कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे क्या किया कि अगर मैं गेट नेम करूँ तो यहाँ पे कंसोल लॉग कर रहा और मैं यहाँ पे गेट दिस डॉट नेम कर रहा हूँ, ठीक है। अब ये तो काम किस पे करेगा, ये मेरे नॉर्मल पे करेगा क्या? अगर मैं यहाँ पे वापस गया और एनिमल डॉट गेट नेम करूँगा, ये क्या बोलेगा, get, sorry get name, I mean get name is not a function. क्यों? क्योंकि ये class के ऊपर नहीं है, ये इंस्टेंस के ऊपर है, है ना, इसके आगे स्टैटिक नहीं है, इसीलिए ये फेल हो गया। अगर आप इसके अगर स्टैटिक लगा दोगे तो बेसिकली ये काम करने लगेगा, लेकिन स्टैटिक के अंदर आप दिस डॉट नेम यूज़ कर रहे हो तो आपको क्या लगता है काम करेगा? बेसिकली अब ये देखिए, अगर मैंने एनिमल डॉट गेट नेम किया, ठीक है, अब ये स्टैटिक ही तो है, है ना, गेट नेम स्टैटिक है, लेकिन हम इसके अंदर स्टैटिक यूज़ नहीं कर रहे, हम इसके अंदर इंस्टेंस का प्रॉपर्टी यूज़ कर रहे हैं। और यहाँ पे गेट नेम इसने क्या रिटर्न किया, ये रिटर्न कर रहा है जो भी class का नाम है, इसीलिए हमने यहाँ पे चला गया एक सेकेंड, अगर मैंने एनिमल डॉट गेट नेम करूँ तो मुझे क्या मिल रहा है, एनिमल। बेसिकली ये जो नेम क्या है, रिजर्व कीवर्ड है। अगर मैंने class का नेम करूँ तो मुझे, सॉरी, अगर मैं एनिमल, ठीक है, का नेम करूँ तो मुझे क्या रिटर्न होगा, एनिमल, राइट। अगर मैंने एक फंक्शन बनाया जिसका नाम टेबल है और यहाँ पर टेबल डॉट नेम करूँ तो मुझे क्या रिटर्न करेगा, टेबल, राइट। सो बेसिकली ये इसने इस नेम को रिटर्न नहीं किया, राइट, जो हम यहाँ सेट कर रहे हैं। लेट्स से इसका नाम मैं चेंज करता हूँ, नेम यहाँ पे मैं लिखता हूँ नेम ऑफ एनिमल कर देता हूँ, ठीक है। अभी भी आपको यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे लेट्स से नेम ही रहने देता हूँ। सो बेसिकली अब मेरा नेम ऑफ एनिमल मैंने चेंज किया, अभी भी आप देखोगे मुझे रिजल्ट सेम मिलेगा यहाँ पे। अगर मैं यहाँ पे वापस रिफ्रेश करूँ और एनिमल डॉट गेट नेम करूँ तो मुझे क्या मिलेगा, एनिमल ही मिलेगा, ठीक है। सो और अगर मैंने यहाँ पे नेम ऑफ एनिमल करूँ तो अब यहाँ पे क्या आना चाहिए, सेम चीज़ मैं वापस करता हूँ, अनडिफाइन आया। क्यों? क्योंकि बेसिकली ये चीज़ क्या रेफर कर रहा है, जो यहाँ पे अभी तक क्रिएट हुआ ही नहीं है, राइट। इसका मतलब यहाँ पे आप स्टैटिक के अंदर, स्टैटिक मेथड के अंदर आप यहाँ पर नॉन स्टैटिक चीज़ को कॉल नहीं कर पा रहे हो, राइट। क्योंकि इसके लिए क्या चाहिए अपने को, इसके लिए चाहिए अपने को इंस्टेंस क्रिएशन, तो ही हो सकता है। सो गाइस यहाँ पे अनडिफाइन आने का रीज़न क्या है, क्योंकि ये नेम ऑफ एनिमल किसके ऊपर है, कंस्ट्रक्टर के ऊपर है, राइट। मतलब बेसिकली हम कंस्ट्रक्टर के अंदर इनिशियलाइज कर रहे हैं और ये नॉन स्टैटिक है, स्टैटिक नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है कि हम दिस जो है यहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते, कर सकते हैं। हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, दिस अगर आप यहाँ पे यूज़ करते हो बेसिकली स्टैटिक के अंदर, using this inside static Method will call static member, ठीक है। मतलब आपको यहाँ पे दिस अगर कॉल कर रहे हो तो बेसिकली स्टैटिक मेंबर होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, एनिमल, let's say मैंने यहाँ पे लिख दिया एनिमल नेम करके, यहाँ पे लिख दिया डॉगी, ठीक है। अब आप देखिए ये मैं कोई भी लाइक इवन दो मैं इसको इनिशियलाइज नहीं करूँ कुछ भी, ठीक है, सिंपल मेरा class है, लेकिन मैं इसके अंदर अब कंसोल लॉग करूँगा दिस डॉट एनिमल नेम, और यहाँ पे मैं क्या कॉल कर रहा हूँ, स्टैटिक मेंबर को कॉल कर रहा हूँ, राइट। और हम यूजिंग दिस स्टैटिक मेंबर को कॉल कर सकते हैं, और यहाँ पे क्या आएगा, डॉगी। इसको हम कैसे देखेंगे, वापस मैं जाता हूँ एनिमल डॉट गेट नेम करूँगा तो मुझे क्या मिलना चाहिए, यहाँ पर डॉगी मिलना चाहिए। सो बेसिकली ये काम कर रहा है, राइट। यहाँ पे आप देख रहे हो मैंने गेट नेम कॉल किया और ये अनडिफाइन आया पहला वाला जो हमें देखने को मिला, लेकिन यहाँ पे डॉगी आ रहा है। सो बेसिकली अब हमें समझ में आ रहा है कि स्टैटिक मेंबर के अंदर, स्टैटिक मेथड के अंदर दिस अगर आप यूज़ कर रहे हो तो बेसिकली किसको पॉइंट करने के लिए यूज़ होगा, स्टैटिक को। ये उसको पॉइंट नहीं करेगा जो आपके इंस्टेंस का मेंबर है, ठीक है। मतलब कि जब आप ऑब्जेक्ट क्रिएट करोगे तो आपको क्या अवेलेबल होगा, नेम ऑफ एनिमल, लेकिन ये सब अवेलेबल नहीं होगा, ये सब class के ऊपर रहता है और इसीलिए अल्टरनेट तो अपने पास है ही है, राइट। अगर मैंने एनिमल डॉट एनिमल नेम लिखा तो मुझे ये चीज़ें देखने को मिलेगी। सेम अगर मैं रिपीट करूँ उसको तो ये देखिए डॉगी आया, राइट। सो यहाँ पे अभी भी ये काम कर रहा है। इवन आप दिस यूज़ करेंगे तो भी अब हमें समझ में आ गया, राइट, स्टैटिक मेंबर के अंदर दिस पॉइंट करेगा स्टैटिक मेंबर्स को। आप एक और बनाते हो, गेट नेम है ना, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, लेट्स से मैंने नंबर ऑफ लेग्स, ठीक है, मैंने यहाँ पे फोर लिखा, ठीक है, ऐसे, ठीक है। मैं ये ये किसका पार्ट है, एक class का इंस्टेंस है ना, class का वेरिएबल, मैंने स्टैटिक नहीं लगाया, सॉरी class का मेंबर है। अब मैं यहाँ पे गेट, यहाँ पे गेट लेग काउंट एक मेथड बना रहा, ठीक है, बेसिकली काउंट रिटर्न करेगा, return this dot number of legs. So ये जितना मैंने सेट किया वो रिटर्न कर देगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, मुझे यहाँ पे डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर पाऊँगा, है ना, animal dot get leg count access नहीं कर पाऊँगा। मुझे क्या करना पड़ेगा, एक इंस्टेंस क्रिएट करना पड़ेगा जो मैं यहाँ कर दिया। और अभी मैं यहाँ पे क्या करूँगा, animal dot get leg count करूँगा तो मुझे फोर मिलेगी, राइट। सो ये वर्क कर रहा है। लेकिन अब मैं क्या करना चाहता हूँ ना, यहाँ पे स्टैटिक यूज़ करना चाहता हूँ, मतलब लेट्स से अगर मैं लेग काउंट है ना, अगर मैं इसके आगे स्टैटिक लगा देता हूँ, ठीक है, ये चीज़, अब ये स्टैटिक बन गया। अब मुझे यहाँ पे स्टैटिक यूज़ करना है, सॉरी यहाँ पे क्या यूज़ करना है, class का नाम एक्सेस करने के लिए। और मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, नॉन स्टैटिक मेंबर के अंदर, यानी कि नॉन स्टैटिक है ना, स्टैटिक नहीं है, इसके अंदर मैं स्टैटिक एक्सेस कर रहा। तो मैंने क्या किया, अब मैं एनिमल के ऊपर गेट लेग काउंट कॉल करूँगा तो मुझे क्या ये मिल जाएगी, राइट। यहाँ पे क्या आएगा 4, और ये इजीली काम करेगा animal dot get leg count, right. So basically हमें क्या समझ में आया कि आप स्टैटिक नॉन स्टैटिक के अंदर आप स्टैटिक कॉल कर रहे हो तो प्रॉब्लम क्रिएट कर रही, क्यों? क्योंकि आपको वहाँ पे चाहिए, अ, दिस, राइट, दिस, जो कि जब तक आप न्यू ऑब्जेक्ट क्रिएट नहीं करते हो वहाँ पे दिस मतलब ही नहीं है, तो यहाँ पे इसलिए काम नहीं कर रहा। और यहाँ पे ध्यान देने वाली और क्या बात है, गेट एज मेरा स्टैटिक है और अगर मुझे यहाँ पे मैं क्या कॉल कर रहा हूँ, स्टैटिक मेंबर को कॉल कर रहा हूँ, है ना, स्टैटिक एज। यहाँ पे मुझे एनिमल यूज़ करना पड़ेगा क्योंकि class के ऊपर है, ये दिस के ऊपर ये रॉन्ग कर एरर आएगी, राइट, कि कंप्लेन करेगा कंपाइलर। सो बेसिकली हमें क्या समझ में आया कि अगर आपको, अ, कुछ भी ऐसा कॉल करना है जो कि class के ऊपर है, class के ऊपर मतलब स्टैटिक, तो उसको कॉल करने का तरीका या फिर उस class को यूज़ करो और फिर डॉट करके बेसिकली उसको कॉल करो। इससे हम क्या बता रहे हैं कि हम जो एज कॉल कर रहे हो एनिमल के ऊपर है, राइट। दूसरा तरीका क्या है, this dot constructor dot age, यानी कि बेसिकली आप क्या कह रहे हो कि दिस, यानी कि ये जो अपना दिस है और एक अपना कंस्ट्रक्टर, उसके ऊपर हम एज कॉल कर रहे हैं। तो ये दूसरा तरीका है आपको करने का। लेट्स से यहाँ पे मैं नेम ऑफ एनिमल कर रहा था, राइट, नेम ऑफ एनिमल मेरा ये है। अब यहाँ पे लेट्स से स्टैटिक मेरा क्या है, गेट नेम है, ठीक है। और अगर मुझे स्टैटिक कॉल करना है गेट नेम, लेट्स से एक और कोई मेथड है, हाँ लेट्स से मैं इसको स्टैटिक बनाता हूँ, ठीक है, गेट लेग काउंट। और यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, जैसा हमने बात किया this dot constructor dot number of leg, अब एग्जैक्टली काम करेगा। मैं animal dot get leg count करूँगा तो मुझे क्या यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे मैं क्या कह रहा हूँ, animal dot number of leg, तो इसका ये दिस डॉट कंस्ट्रक्टर लिखने का तरीका है। अगर मैं करूँ animal dot get leg count, so मुझे यहाँ पे क्या मिला, अनडिफाइंड। इससे हमें क्या समझ में आता है, ये तब काम करेगा जब आपको कॉल करना है स्टैटिक मेथड या जो भी आप प्रॉपर्टी बोल लो, ठीक है, फ्रॉम नॉन स्टैटिक, ठीक है, तब ये यूज़ करना है। तो बेसिकली यहाँ पे कंस्ट्रक्टर क्या था, नॉन स्टैटिक था, इसलिए हम यहाँ पे कॉल कर पा रहे थे। ये चीज़ और कहाँ कहाँ काम करेगा, लेट्स से अगर आप इसको ऐसे कर लो, ठीक है, अब स्टैटिक नहीं है तो भी अब काम करेगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एनिमल के ऊपर गेट लेग काउंट करूँगा और बेसिकली मैं क्या कॉल कर रहा हूँ, स्टैटिक, राइट। अभी जस्ट मैंने बात किया animal dot number of leg लिखो या फिर ऐसे लिखो, दोनों बात बराबर है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एनिमल ऑलरेडी मैंने इंस्टेंस बनाई है यहाँ पे, है ना, नीचे अगर आप देखोगे तो ये चीज़, यही चीज़ मैं यहाँ पे टाइप करूँगा। और मैं यहाँ पे क्या कर रहा, गेट लेग काउंट, मुझे 4 मिल रही है। तो बेसिकली आप देख रहे हो ये जो तरीका है कब यूज़ करना है, जब आप नॉन स्टैटिक मेथड के अंदर यूज़ कर रहे हो तो, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है, ऑलरेडी आप यहाँ पे animal dot number of leg लिख लो।
सो हमें टोटल ये हमें समझ में आया कि कैसे अगर हम बेसिकली स्टैटिक के अंदर अगर आप ऐसे कॉल कर रहे हो तो ये काम नहीं करेगा जब तक आप इनिशलाइज नहीं करते दिस, राइट, यानी न्यू ऑब्जेक्ट नहीं क्रिएट करते तब तक ये काम नहीं करेगा, राइट। सो बेसिकली हमने ओवरऑल क्या समझा, स्टैटिक के अंदर नॉन स्टैटिक कैसे कॉल कर रहे हो उसके बारे में समझा, नॉन स्टैटिक के अंदर स्टैटिक कॉल कर रहे हो तो क्या हो रहा है हमने ये समझा, राइट। सो और हम विदाउट ऑब्जेक्ट इंस्टेंस क्रिएट किए हुए हम कैसे स्टैटिक के, के स्टैटिक मेंबर या मेथड को कॉल कर पा रहे हैं ये समझा, ठीक है। सो ओवरऑल हमें टोटल यही समझ में आया है और आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया है, और नहीं आया तो कोई बात नहीं, कमेंट सेक्शन अवेलेबल है आई मीन गाली गलौज करने के लिए। तो ये चीज़ें हैं। वैसे दिमाग में बस इतना ही रखना है कि जहाँ भी स्टैटिक है सीधा आप एनिमल या class को नेम यूज़ करके, class का नाम यूज़ करके उसको कॉल कर सकते हो, बस सिंपल से इतना ध्यान रखना है। उसके लिए आपको अलग से मेमोरी क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, सेम इंस्टेंस शेयर होता है चाहे आप कितने बार भी यूज़ करो, ठीक है। और ये था, मतलब आई मीन ये मेमोरी मैनेजमेंट के ऊपर भी काफ़ी अच्छे से काम करता है ना, इंस्टेड ऑफ बार बार आप एक ही नए नए मेमोरी क्रिएट कर रहे हो वेरिएबल्स यानी यानी कि प्रॉपर्टीज़ या मेंबर्स के लिए यहाँ पर। और यहाँ तो ये सेंस भी बनता है ना कि अगर आपने बेसिकली अगर ये स्टैटिक नहीं है, ठीक है, सॉरी अगर ये स्टैटिक है और इसके अंदर दिस यूज़ कर रहे हो तो ये गेट ये अनडिफाइन किस लिए आएगा, क्योंकि बेसिकली आप जब भी दिस बता रहे हो तो बेसिकली आपको क्या करना है, ये मेंबर्स तभी इनिशलाइज होंगे जब आपका न्यू ऑब्जेक्ट बनेगा और तभी ये आपको रिजल्ट देने वाला है। इसीलिए स्टैटिक के अंदर आप नॉन स्टैटिक चीज़ें कॉल करोगे तो प्रॉब्लम यहाँ पे हमें देखने को मिली है। ये बेसिकली तब काम करेगा जब आप ऑब्जेक्ट क्रिएट करोगे तो, ठीक है। सो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अब एक काम करते हैं, इसको हटाते हैं, थोड़ा और ले जाते हैं वीडियो को आगे, बस पाँच मिनट के लिए। एक बार हम इनहेरिटेंस में देखते हैं। लेट्स से मैंने यहाँ पे लिखा एनिमल, ठीक है, सेम चीज़ मैंने यहाँ पे एक सिंपल सा class बनाया डॉग, ठीक है, और मैं यहाँ पे क्या कर रहा, इसको एक्सटेंड करवाऊंगा। देखिए एक्सटेंड कराने का मतलब सिंपल सा क्या है कि अपने पास बेसिकली डॉग और एनिमल दोनों के पास एक प्रॉपर्टी रहेगी, राइट, जिसका नाम क्या है प्रोटोटाइप, और इसके अंदर क्या रहेगा, अंडरस्कोर अंडरस्कोर प्रोटो रहेगा, ठीक है, यही मेन खेल है, राइट। अब यहाँ पे आप क्या करने वाले हो, एक्सटेंड में प्रोटोटाइप का प्रोटो, ठीक है, इसके अंदर जो प्रोटो है आप क्या कर रहे हो, इसको सेट कर रहे हो किससे, एनिमल का प्रोटोटाइप, ठीक है। इससे क्या होता है, जो भी आपके class एनिमल के इंस्टेंसेस हैं वो शेयर हो जाते हैं डॉग के साथ, राइट। तो बेसिकली हम यहाँ पे यही करने वाले हैं, ठीक है। इसको हम यहाँ पे रहने देते हैं ताकि हमें समझ में आए हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं। तो बेसिकली हम ये चीज़ यहाँ पे एक्सटेंड के साथ करने वाले हैं एनिमल, ठीक है। और अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं C O N S T const Tommy करके, और यहाँ पे न्यू डॉग ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे। यहाँ पे मैंने नाम दे दिया टॉमी करके, ठीक है, ये चीज़। अब मैं यहाँ पे अगर देखूँ तो एक चीज़ ध्यान में रखने वाली क्या बात है, एनिमल के ऊपर प्रोटो है, ठीक है। एनिमल, सॉरी मैंने रॉन्ग स्पेलिंग लिखा था, टॉमी। सो टॉमी के ऊपर क्या रहेगा, अपने को प्रोटो रहेगा, राइट। बेसिकली ये क्या, ये वाली चीज़ को हम एक्सेस कर रहे हैं। अगर मैं अच्छे से टाइप कर पाऊँ तो ये समझ में आएगा। इसको आप एक्सेस कर रहे हो ये लिख कर, ठीक है, ये रहेगी क्योंकि टॉमी ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट के ऊपर यही रहेगी, प्रोटोटाइप नहीं रहेगा। ये किसके ऊपर रहता है, फंक्शन के ऊपर, ठीक है, इसलिए अनडिफाइंड। लेकिन डॉग के ऊपर प्रोटोटाइप रहेगा और अपना एनिमल के ऊपर भी प्रोटोटाइप रहेगा। डॉग का प्रोटोटाइप किसको पॉइंट कर रहा है, एनिमल को, तभी तो एक्सटेंड हुआ है ना, हमने यही यहाँ पे देखा, राइट। अब बेसिकली डॉग का प्रोटोटाइप के अंदर हमें पता है क्या रहेगा, अंडरस्कोर अंडरस्कोर प्रोटो, राइट। ये किसके अंदर रहता है, जिसके अंदर प्रोटोटाइप रहता है उसके अंदर प्रोटो रहेगा। और ये किसको पॉइंट कर रहा है, बेसिकली कंस्ट्रक्टर को। और ये कौन सा कंस्ट्रक्टर है अपना, एनिमल, राइट। और बेसिकली एनिमल का कंस्ट्रक्टर किसको, एनिमल के अंदर जो प्रोटोटाइप है उसके अंदर भी प्रोटो है। अब ये एनिमल तो किसी को एक्सटेंड नहीं कर रहा ना, है ना, यहाँ पे एक्सटेंड नहीं है बेसिकली। ऐसे अगर आप यहाँ बेसिकली आपको पता है सब चीज़ का क्या रहता है, आ, माई बाप कौन है यहाँ पे, ऑब्जेक्ट है, बेस क्लास। तो बेसिकली यहाँ पे ये ऐसे ही काम कर रहा है, लेकिन हमें दिख नहीं रहा है। ये हमें कैसे पता चलेगा, अगर मैं यहाँ पे जाऊँ, ठीक है, और मैं एनिमेशन को हटाकर एनिमल लिख दूँ, एनिमल लिखा। अब मैं अगर ऐसे हिट करूँगा तो आपको क्या दिखेगी, बेस क्लास के जितने भी हैं ये सारी जो अतरंगी चीज़ें कहाँ से आ रही हैं, गेटर सेटर है, ये सब आ रही है बेस यानी कि ऑब्जेक्ट के प्रोटोटाइप से ही मिला लो आप, है ना, ये चीज़ें मिला लो, एग्जैक्टली हूबहू मिलेगी। यानी कि हमें क्या समझ में आया, ये किसको एक्सटेंड कर रहा है, ये ऑब्जेक्ट को कर रहा है, बेस क्लास को, है ना। अब ये चीज़ें तो समझ में आ गई, ये समझने के लिए थी। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे स्टैटिक लिख रहा और मैंने यहाँ पे लिख दिया टाइप करके मैंने यहाँ पे लिख दिया एनिमल, ठीक है, ये चीज़। अब टाइप है, अब मुझे क्या करना है ना, अब ये सिंपल सा है कि अगर मैं यहाँ कंसोल लॉग करूँ ना एनिमल डॉट टाइप, ये मैं एक्सेस कर पाऊँगा। अभी जस्ट बात किया ना, क्योंकि स्टैटिक है। यहाँ पे जाओ, मुझे क्या मिलती, एनिमल क्लास है, ऐसे मैं लिख देता हूँ, ठीक है, एनिमल क्लास है, ठीक है, ऐसे लिख दिया। और ये चीज़ मुझे यहाँ पे मिल रही है, है ना, नेम बेसिकली यहाँ पे ये चीज़ मिल रही है। अब यहाँ पे अगर मैं डॉग लिखता हूँ, डॉग ऐसे, तो काम करेगा क्या? देखो मैंने डॉग जो है एक्सटेंड कर रहा है अपने पप्पा को, यानी एनिमल को, जो बेस क्लास है, डॉग मेरा चाइल्ड है, डिराइव्ड क्लास है। अब यहाँ पे मैंने देखो यहाँ पर अभी भी काम कर रहा है, क्या बात है ना, क्यों? क्योंकि एक्सटेंड किया हमने, है ना। सो बेसिकली अब ये डॉग के ऊपर भी स्टैटिक वाली चीज़ें अवेलेबल है। लेट्स से मैं अगर स्टैटिक और गेट टाइप में बनाता हूँ, मेथड है ये, ये रिटर्न करेगा एनिमल डॉट टाइप, ठीक है, ये चीज़। तो बेसिकली अब मैं अगर कंसोल लॉग करूँगा डॉग के ऊपर और मैं किसको कॉल कर रहा हूँ, पेरेंट के स्टैटिक को, तो ये काम करेगा क्या, गेट टाइप, ये मेथड class डॉग के ऊपर मैं कॉल कर रहा तो ये काम कर रहा है, राइट, यानी कि ये चीज़ भी एक्सेस हो रही है। अब लेट्स से मैं यहाँ पे एक मेथड बना रहा और इसका नाम दे रहा स्टैटिक, यहाँ पे गेट डॉग कलर, ठीक है, ये बनाया। अब बेसिकली हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं ना, हम स्टैटिक मेथड जो कि हमारे बेस class, सॉरी जो हमारे चाइल्ड class में है, स्टैटिक मेथड के अंदर हम एक्सेस करेंगे पेरेंट class का, लेट्स से इसको हटा देते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं ना स्टैटिक कलर लिखता हूँ, यहाँ पे ना मैं ब्लैक लिखता हूँ, ठीक है, ये चीज़ लेट्स से, ठीक है, डिफ़ॉल्ट में एनिमल जो है ब्लैक रहेगा, ऐसा इसका मानना है, आई मीन एनिमल का जो भी class है। अब मैं क्या करूँगा ना, इसको एक्सेस करना चाहूँगा यहाँ पर, ठीक है। सो एक तो तरीका क्या है, अगर मुझे यहाँ पे क्या करना है, रिटर्न करना है, ठीक है, दिस, पहले मुझे क्या एक्सेस करना है, पेरेंट का, राइट। सो मैं यहाँ पे क्या कर रहा, दिस डॉट कलर यूज़ कर रहा, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने already dog dot get dog colour लिख के रखा है, राइट। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये चीज़ एक्सेस करेगा इसको, ठीक है, जो कि कहाँ पे है, डॉग में नहीं है, कहाँ पे, बेस class में है, राइट। अभी होगा कि नहीं होगा देखते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे मैं गया और यहाँ देखिए ब्लैक आ रहा है, यानी कि बेसिकली लेट्स से मैं इसको कमेंट भी कर देता हूँ, ठीक है, सिर्फ मेरे पास क्या है, यही है, राइट। और ये चीज़ कहाँ से आ रही है, ये स्टैटिक कॉल कर रहा है विदाउट इनिशियलाइज किए हुए, और ये चीज़ दिस पॉइंट कर रहा है और कहाँ पे जा रहा है, कलर, राइट, ये कॉल कर रही है दिस, यूजिंग दिस. अब मैं यहाँ पे रिफ़्रेश करता हूँ तो मुझे ब्लैक मिल रहा है, है ना, यानी कि अब यहाँ पे मैं क्या कर पा रहा हूँ, जैसे मैंने डॉग को कॉल किया, इसने बेस class को एक्सटेंड किया और यहाँ पे मैं यूज़ कर पा रहा हूँ दिस डॉट कलर, यानी कि कलर को। अब मैं यहाँ पे लेट्स से ऐसे नहीं, मैं एज ऑब्जेक्ट, आपको पता है इनहेरिटेंस जब हम पढ़ रहे थे तो सुपर कंस्ट्रक्टर में हमको एज अ फंक्शन कॉल करना पड़ता है, ताकि यहाँ पे एनिमल का अगर कोई कंस्ट्रक्टर उसको इनिशियलाइज किया जाए प्रॉपर्टी देख के, और नहीं तो हम एज ऑब्जेक्ट कॉल करते हैं। तो ये सुपर डॉट कलर भी कॉल होगा, राइट, यानी कि ये सुपर किसको कॉल कर रहा है, पेरेंट को, एनिमल। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये रिफ्रेश किया और आप देखिए ब्लैक आ रहा है, है ना, ये चीज़। अब लेट्स से दोनों चीज़ में, यानी कि एक तो ये हो गया और दूसरा यहाँ पे दिस डॉट कलर काम कर रहा है, ठीक है। अब क्या होगा, मैं यहाँ पे और एक बनाता हूँ सेम नाम से, इसका मैं देता हूँ वाइट, राइट, मैंने ओवरराइट, मतलब मैंने सेम नाम दिया, राइट, कलर ओवरराइट कर रहा, यानी कि ओवरराइट नहीं कर रहा, मैंने सेम नाम दिया, यानी बताने का मतलब। अब मैं इसको वापस रन करूँगा और ये क्या फिर भी ब्लैक आ रहा है, देख रहे हो आप। इवन दो मैं यहाँ पे सुपर हटाकर दिस करूँ तो भी यहाँ पे क्या आ रहा है, ब्लैक, राइट, वाइट नहीं आ रहा है। रीज़न क्या है इसका? स्टैटिक मेथड के अंदर हम किसको रीच आउट कर रहे हैं? स्टैटिक चीज़ को यहाँ पे। तो बाय डिफ़ॉल्ट किसको पॉइंट कर रहा है? टाइप को। हमने यहाँ पे कोई क्लास इनिशियलाइज नहीं किया, राइट। सो बेसिकली स्टैटिक जो कि चाइल्ड क्लास के अंदर है, दिस पॉइंट कर रहा है अपने बेस क्लास के स्टैटिक को, इवन दो हमारे पास कलर है वाइट। अब लेट्स से मैं इसको अनकमेंट करता हूँ, ठीक है, टॉमी। अब टॉमी हमारे पास जो है ऑब्जेक्ट है डॉग का, और डॉग के अभी कैसा है ना कि आप अगर लेट्स से मैं टॉमी के ऊपर, राइट, यानी कि मैंने टॉमी अगर प्रिंट करूँ यहाँ पे, तो आप यहाँ देख रहे हो कलर मुझे वाइट मिल रही है, यहाँ ब्लैक मिल रहा है क्या? नहीं मिल रहा। क्यों? क्योंकि बेसिकली ये जो मैंने ऐड किया है ना, ये चीज़, ये क्योंकि एक्सटेंड कर रहे हैं हम एनिमल को, तो डॉग के पास भी ये सारी चीज़ें अवेलेबल रहेगी। लेकिन ये जो है इंस्टेंस का पार्ट है, स्टैटिक नहीं है ना, इसीलिए मैं अगर टॉमी डॉट कलर करूँगा तो मुझे क्या मिलेगी? वाइट, ब्लैक नहीं मिलेगा। सेम मेथड के साथ भी अगर आप कोई मेथड बना रहे हो, अगर लेट्स से आपको यहाँ मेथड कॉल करना है, लेट्स से मैंने गेट टाइप कॉल किया और ये क्या रिटर्न करता है? एनिमल टाइप, ये आराम से कॉल हो जाएगा, ठीक, राइट। अब लेट्स से मैं यहाँ कॉल करता हूँ, मैं यहाँ पे क्या टाइप करूँगा? गेट टाइप। अब ये देखिए गेट टाइप कहाँ पे मेरा? डॉग के अंदर है? नहीं है। कहाँ पे? एनिमल के अंदर है। और एनिमल के अंदर ही क्या है मेरा? स्टैटिक। सो मैं स्टैटिक के अंदर से स्टैटिक कॉल कर रहा, स्टैटिक मेथड को कॉल कर रहा और इसके अंदर क्या रिटर्न कर रहा है? एनिमल डॉट टाइप, राइट। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, गेट डॉग कलर बेसिकली एक मेथड को कॉल कर रहा है जो पेरेंट में स्टैटिक है, तो ये काम करेगा, जरूर करेगा। मैं रिफ्रेश करता हूँ, this is an animal, right. Basically ये कैसे काम किया, इसने कॉल किया पेरेंट को और ये स्टैटिक के अंदर से कॉल हो रहा है, तो इसने पॉइंट किया स्टैटिक को, जो यहाँ पे गेट टाइप है, इसने रिटर्न किया animal dot type, right. So basically हमें क्या समझ में आया, अगर आप यहाँ पे सुपर भी यूज़ करोगे तो यही काम करेगा, ठीक है। ये चीज़ है, ये देखो refresh, this is an animal. So दो चीज़ें अपने पास, ठीक है। अब कैसा है यहाँ पे कि ये चीज़ था इनहेरिटेंस के साथ, ऐसे आप चाहो तो और भी खेल सकते हो और आपको और भी कुछ सीखने को मिलेगा, राइट। सो ये था बेसिक इनहेरिटेंस में हमने सीखा स्टैटिक कैसे काम करता है, ठीक है। तो बस इतना ही ध्यान रखना है। अब कैसा है कि एक चीज़ और समझने वाली बात है कि अगर आप ऐसे देखोगे, ठीक है, यहाँ पर जब स्टैटिक के साथ अलग फंडा है यहाँ पे, ठीक है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ स्टैटिक जब आप कर रहे हो बेसिकली, तो आप क्या कर रहे हो, एनिमल, ठीक है, सॉरी, स्टैटिक कैसे अवेलेबल होता है, डॉग का प्रोटो सेट कर रहे हो किस पे, एनिमल को। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि जो भी आप स्टैटिक चीज़ें ऐड कर रहे हो बेसिकली किसके ऊपर, किसके ऊपर अवेलेबल है, एनिमल के ऊपर। जैसे एनिमल का कलर, राइट, तो मैंने वाइट लिखा, यहाँ पे ब्लैक लिखा था, तो ये बेसिकली इंस्टेंस के ऊपर नहीं है ना, ये एनिमल के ऊपर है, इसीलिए आपने डॉग के पास भी अपना प्रोटो प्रॉपर्टी रहेगा, साथ में डॉग के प्रोटोटाइप के अंदर भी प्रोटो रहेगा। तो बेसिकली ये किसके लिए रहता है, स्टैटिक के लिए, ठीक है। So this is for static, this is for inheritance. अब मैं लिख नहीं पा रहा लेकिन आप समझ लो, यूज्ड फॉर जो भी है स्टैटिक मेंबर्स, ठीक है, जो भी मेंबर्स हैं। अब स्पेलिंग, ठीक है। अब लेकिन वही चीज़ अगर लेट्स से जो स्टैटिक नहीं है, ये था स्टैटिक के लिए, ठीक है, फॉर स्टैटिक, ठीक है। एक्चुअली गाइस ये सेम है जैसे कि आपको पता है कि हम class के ऊपर ऐड कर रहे हैं, ठीक है, जो भी चीज़ है, यानी कि बेसिकली class हमारा ऑब्जेक्ट है, तो आप यहाँ पे इसके डायरेक्टली इसके ऊपर ऐड कर रहे हो। तो बेसिक इनहेरिटेंस में हम कैसे करते थे याद होगा आपको। लेट्स से आपने ओबीजे बनाया, ऑब्जेक्ट है मेरा नेम, और मैंने यहाँ पे रोहित दिया, ठीक है। अब मैं एक और ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ, ऑब्जेक्ट टू, और मैं चाहता हूँ यहाँ पे, अ, एज जो है मेरा ट्वेंटी सिक्स दिखे, और फिर मैं चाहता हूँ कि ऑब्जेक्ट जो है इनहेरिट करे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करना चाहता हूँ, प्रोटो को सेट करूँगा, ठीक है, और यहाँ पे मैं क्या दे दूँगा, ऑब्जेक्ट। बेसिकली एक ये तरीका है, आप ऐसे कर सकते हो, नहीं तो आप क्या कर सकते हो, इसको क्रिएट करने के बाद आप इसका प्रोटो सेट कर सकते हो, अगर अंदर नहीं करना है तो बाहर से भी ऐसे ऑब्जेक्ट। अब क्या होगा, ऑब्जेक्ट के ऊपर तो नेम कॉल होगा ही, साथ में ऑब्जेक्ट टू के ऊपर भी नेम कॉल होगा। तो बेसिकली हम वहाँ पे वही कर रहे हैं। फॉर नॉन स्टैटिक यानी कि फॉर ऑब्जेक्ट इंस्टेंस, ठीक है, ये क्या होगा, डॉग का प्रोटोटाइप के अंदर प्रोटो किसको पॉइंट करेगा, इसको सेट करना पड़ेगा एनिमल का प्रोटोटाइप, ठीक है, ये चीज़। सो दोनों में क्या अंतर है, आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। बेसिकली जब आप स्टैटिक कैसे काम करता है, यहाँ पे स्टैटिक कैसे इनहेरिट हो रहा है, यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे देखो डॉग, सॉरी, अगर मैंने एनिमल, एनिमल लिख पा रहा हूँ क्या, हाँ ऑलरेडी है एनिमल, अगर मैं हिट करूँ तो मुझे क्या मिल रही है, ये सारी चीज़ें मिल रही है ना, सॉरी ये चीज़, ठीक है, ये क्ल-, class के ऊपर है, राइट। अगर मैं एनिमल डॉट, अ, कलर करूँ तो मुझे ब्लैक मिल रही है, राइट, एनिमल ऐसे सारी चीज़, तो किसके ऊपर, एनिमल के ऊपर। इसीलिए डॉग का प्रोटो किसको पॉइंट करना चाहिए, स्टैटिक के लिए, बेसिकली एनिमल को करना चाहिए। यानी कि अगर मैं इसको चेक करूँ यहाँ पर एनिमल, तो ये क्या देगा, ट्रू देगा, राइट। ये किसके लिए, स्टैटिक के लिए। वही चीज़ अगर इसका अंडरस्कोर अंडरस्कोर प्रोटो, ठीक है, ये किसके लिए था, स्टैटिक के लिए, ठीक है। नॉन स्टैटिक के लिए क्या, इसके प्रोटोटाइप के अंदर प्रोटो इक्वल इक्वल टू क्या, एनिमल का प्रोटोटाइप, ये ट्रू, राइट। सो ये था ऑब्जेक्ट के लिए, जो भी हम ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं उसमें इनहेरिटेंस ऐसे होता है, स्टैटिक के लिए ऐसे होता है। और कहीं जाते जाते एक चीज़ और देख लेते हैं, यहाँ पे अपने पास स्टैटिक ब्लॉक इनिशियलाइजेशन भी है, ठीक है।
स्पेलिंग बाद में देख लेंगे। बेसिकली क्या करता है, सिंपली जैसे कि आपको अगर कुछ ब्लॉक इनिशियलाइज़ करना है तो ये काम आता है, आपको बस ऐसे रखना है, कुछ नहीं यहाँ पे हम नाम देना है। यहाँ पे आप कुछ प्रिंट कर सकते हो, this is a static block, ठीक है, और ये रन हो जाएगा। इसके अंदर आप कुछ भी, लेट्स से मुझे प्रिंट करना है दिस डॉट कुछ भी, जैसे कि यहाँ पे नेम ही प्रिंट करना है, यहाँ पे क्या रिटर्न करेगा, ये नेम रिटर्न करेगा। अगर मैं अभी यहाँ पे इंस्टेंस बनाता हूँ और ये डॉग प्रोवाइड कर रहा, तो अगर यहाँ पे आप अगर देखोगे तो इसकी सीक्वेंस हमें देखने को मिलेगी। सो यहाँ पे दिस इज़ स्टैटिक ब्लॉक दिख रहा है, बाद में एनिमल आ रही है, राइट। सो आना भी चाहिए यहाँ पे, कैसे, क्योंकि पहले ये रन हो रही है फिर ये रन हो रही है। अब यहाँ पे ना सीक्वेंस देखने को मिल रहा है ना, तो बेसिकली ये एज ए आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो इनिशलाइज करने के लिए या फिर कुछ भी चीज़ है। लेट्स से अगर आपको न्यू ऑब्जेक्ट ऐसे यूज़ करना है तो यहाँ पे ऐसे भी कर सकते हो। मैंने एक स्टैटिक मेथड बनाया और यहाँ पे लिख दिया क्रिएट ऑब्जेक्ट, ऐसे करके मैंने बनाया, और ये क्या रिटर्न करता है, रिटर्न से याद आया, यहाँ पे आप रिटर्न नहीं कर सकते स्टैटिक ब्लॉक के अंदर। जैसे आप रिटर्न कीवर्ड यूज़ करोगे ये एरर देगा, है ना, ये चीज़ें। और अगर मैं इसको कमेंट करूँ तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा ये एरर जनरेट कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे आप स्टेटमेंट स्टैटिक ब्लॉक के अंदर रिटर्न स्टेटमेंट यूज़ नहीं कर सकते हो, ठीक है, इसलिए मैंने रिटर्न से याद आई। अब यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, न्यू और एनिमल, ठीक है। और बेसिकली अब यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे डॉग दे दिया। अब ये चीज़ जो है मुझे देखने को क्या मिल रही है कि ये अब मुझे करने की ज़रूरत नहीं, और बेसिकली ये क्या है, ये मेथड है, है ना। तो अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, कोई न्यू इंस्टेंस क्रिएट नहीं करूँगा। अगर मैंने कंसोल लॉग किया एनिमल डॉट क्रिएट ऑब्जेक्ट, तो बेसिकली ये मेरे लिए एनिमल ऑब्जेक्ट क्रिएट कर देगा। ये देखिए सेम काम कर रहा है ना, this is a dog, I mean this, this is not a dog, animal. तो बेसिकली आप ये देख रहे हो लाइन नंबर ट्वेंटी क्या चल रहा है, यहाँ पे क्रिएट ऑब्जेक्ट कर रहे हैं। तो बहुत तरीके से आप इसके साथ खेल सकते हो। आई होप ये भी समझ में आया होगा आपको। सो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.